Hello students, अक्सार आपनी डेडी लाइफ में ऐसे सेंटेंस का प्रयोग करते हैं, जैसे, अल्ला जाने या इश्वर जाने वो कहां रहता है? इश्वर जाने वो क्या करता है? इश्वर जाने अब हम कहां जाएंगे? तो students, ये सेंटेंस कोशन नहीं है, ये positive sentence है, इसको हम English में कैसे translate करेंगे? आएए देखते हैं, तो सबसे पहले इसके structure को देखते हैं, इसका structure है God knows, यानि इश्वर जाने, अल्ला जाने, प्लस sentence, जो भी sentence होगा, आएए इसके कुछ examples देखते हैं, अल्ला जाने वो कहां रहता है? या इश्वर जाने वो कहां रहता है? तिंगलिस होगी, God knows where he lives, God knows where he lives, यहां देख रहे हैं, question word के बाद एक pronoun है, यानि एक positive sentence है, सेकेंड है, इसकेंड है, वो क्या करता है? God knows what he does, इसकेंड जाने वो क्या करता है? God knows what he does, थेड़ एक सेम्पल है, अल्ला जाने हम कहां जाएंगे? God knows where we will go now, अल्ला जाने अब हम कहां जाएंगे? God knows where we will go now, यहां पर इश्वर जाने हो, या भगवान जाने हो, सबका एक ही वर्ड होगा, यहां जाने जाने हो, जिर वर्ड ही बाएंगे, हैं आने हैं? झाल झाल